नमश्कार दोस्तों के सवाब तो यहाँ पर आज की सवाइब हम कंपैरिजन करने वाले हैं Redmi Note 7 Pro का एसे जरवेन मैक्स प्रो M2 के साथ में जैंऄा दोस्तों क्यों कि यह जो दोजून फोन है जी काफी कमालगए उन्ट फॉन की हाई लाइट ही ये दोनों बहुत ही कम प्राइज रंस में आपको बहुत ही जादा फीचर प्रोवाइड करते तो यहाँ पर हमारा कंफीजन होता है कि इन दोनों में से कौन सा फोन बाइख करे और डौस्तो इसके साथ साथ बहुत सारे सव किसकी बहतरीन बैटरी लाइफ है and most important दोस्तों कि इन दोने में से कौन सा फोन value for money है तो इन सारे सवालों की जवाब आज की इस वीडियो में आप देने जा रहा हूँ तो दोस्तों अगर आप सोच रहे हैं Redmi Note 7 Pro या फिर Asus Zenphone Max Pro M2 खरीदने की तो इस वीडियो को एक बार जरूर देखें इससे आपको हेल्फ हो की कि इन दोने में से कौन सा फोन बाई करें अगर आपको यह वीडियो पसंद आती है तो इस वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा अगर नमस्कार हो स्तो मेरा में नकूल अब देखे रहे हैंगे एकड़ा टेक चैनल को तो चली शुरू करते हैं तो चले करते हैं यहां पर इन दोने फोन का कंपार रिजन शुरुवात करते हैं अपर इन दोने फोन की हाइलाइट्स जो के इन दोने फोन के क्वालकम की तरफ से आने वाला स्नाप डाइगन का 660 वाला उक्टा कोर प्रोसेसर जो की क्लॉक टे 1.9 गीगा हर्ट पे जो की बेस्टे 40 नानो मेटर टेकनोलोजी पे ये प्रोसेसर आपको एसूस के फोन में देखने मिलता है इस प्रोसेसर की बज़े से आप काफी बहुतर तरीके से गेमिंग का भी एक्सपरेंस ले सकते हैं उसके साथ साथ आपका फोन ज्यादा गरम भी नहीं होगा बट यहाँ पर बात करें रेडमी की तो इस फोन में आपको देखने मिलेगा क्वल्कम की तरफ से आने वाला स्नाप डाइगन का 675 वाला उक्टा कोर प्रोसेसर जो की बेस्ट है 11 nanometer technology पे जो की clocked है 1.8 GHz तो इस फोन का भी performance काफी दमदार हुगा दोस्तो जो snapdragon 675 वे एक latest processor है तो यह काफी दमदार है बहतरीन एक्सपरेंस आपको इस फोन में gaming के लिए देखने को मिलेगा इसके साथ साथ एक battery sufficient processor है इसकी बज़े से इस फोन में आपक पूरे 4000 mh की battery आपको Redmi के phone में देखने को मिलेगी और पूरे 5000 mh की battery आपको Asus के phone में देखने को मिलेगी बट दोस्तो snapdragon 675 के बज़े से आपको बहतरीन battery life देखने को मिलेगी Redmi के phone में क्योंकि यह 11 nanometer technology पे बैस थे तो यहाँ पे आपको बहतरीन battery experience देखने को मिलेगा उसक देखने को मिलेगा तो यहाँ पे अगर आप बहतरीन battery life चाहते हैं बहतरीन experience चाहते परफॉर्मस का तो आप बेजी जिए करेड में के phone की तरफ जा सकते हैं दोस्तों अब तक अगर आपको यह वीडियो पसंद आई है तो प्लीज इस वीडियो को लाइक की जाए हैं हमारे जो है वो Redmi के phone में देखने को मिलेगा तो इसका मतलब दोने phone में आपको almost same display size and same display quality जो है वो देखने को मिलेगी बट यहाँ पे बात आती है लुक की तो दोस्तों आपको notch display asus के phone में देखने को मिलेगा और यहाँ पे अगर बात करें protection कि आपको दोनों phone में Corning Gorilla Glass का protection देख देखने मिलता है बट यहाँ पे दोनों phone में आपको बहतरिन protection जो है वो देखने मिलता है बात करें यहाँ पे दोनों phone की looks की तो दोस्तों दोनों phone दिखने में काफी कमाल के है Polycarbonate की body यहाँ पे Asus के phone में देखने मिलता है उपर से glossy finishing आपको देखने मिलता है यह काफी दिखने में बहतर न असुस का phone है बट यहाँ पे रेड में के phone की तरफ नदर डाले तो दोस्तों यहाँ पे आपको glassy design देखने मिलता है काफी कमाल की है multi colors यहाँ पे देखने मिलत की तो दोस्तों यहाँ पे आपको बताने की जरूरत नहीं की रेड में के phone में आपको 48 Megapixel का back camera देखने मिलेगा उसके साथ 5 Megapixel का camera देखने मिलेगा जिसमें के लगा है sony का IMAX का 586 वाला sensor इसकी बज़े से आपको जोई वह इतनी बहतरिन quality photos देखने मिलती है बट दोस्त 25 की बज़े से and sony के sensor की बज़े से बात करें asus Zenfone Max Pro M2 की तो इस phone में आपको 12 प्लस 5 Megapixel के dual camera का setup इस phone में देखने मिलेगा with LED flash इस phone में भी आप काफी कमाल के जोई वह फोटोच खेच सकते हैं इस phone में भी लगा है sony का IMAX का 486 वाला sensor बट दोस्तों आपको बहतरन photo का experience जो है वो रेडमी के phone में बेज़ जिजख देखने मिलेगा बात करें हाप एप सेलफी की तो दोस्तों दोनों फोन में आपको जो है वो 13 Megapixel की selfie मिलते है दोनों सेलफी AI technology को support करती है बट दोस्तों थोड़ा सब बहतरन experience आपको जो है वो रेडमी के phone में देखने को मिलेगा तो यहाँ पर अगर मैं सीधे सीधे कहूँ अगर आप बहतरीन photographic लिए phone लेना चाहते है आप बहुत ही जादा selfie या फिर बहुत ही जादा photo खीचते है तो आप बेज़ जिजख Redmi की तरफ जा सकते है बात करें आप इन दोनों phone की बाकी features की तो Android की latest operating system 9 Pie आपको Redmi के phone में out of the box देखने मिलेगी और एस उसके phone में आपको 8.1 Oreo देखने मिलेगा बड़ दोस्तों यहाँ पर आसुस कह रहा है कि हम बहुत ही जल्दी आपको जो है वो पाई का update देखने मिलेगे क्योंकि यहाँ पर बीटा वर्जन में आपको पाई देखने मिलता है तो इस phone में आपको बे इसमें आप जो है वो मौडिफाइब कर सकते हैं अगर आपको इन बिल्ट बहतरीं वीचर चाहिए तो आप जो है वो माई यू आई टेन के तरफ जा सकते हैं कि उसमें आपको काफी बहतरीं जो है वो फीचर देखने को मिलते हैं बट दोस्तों यहाँ पर और एक कि तो यहाँ पर आपको hybrid slim slot जो है वो देखने को मिलता है इसका मतलब आप at a time 2 sim card या फिर एक sim card और एक memory card जो है वो यूज कर सकते हैं तो यहाँ पर यह मुझे एक disadvantage लगा दोनों फोन में आपको 3.5 mm के audio jack देखने को मिलता है और यहाँ पर sound quality की बात करें तो यहाँ पर highlight क तो आपको sound quality का experience asus के फोन में जो है वो देखने को मिलेगा इन दोनों फोन में आपको Apple के arat ऑई ही दोनों फोन में आपको face unlocking का feature देखने को मिलता है यहाँ पर auto charging पी देखने को मिलता है बेट यहाँ पर Asia miraculous एपना fast face unlocking तो आपको बहतर इन एक्स्पेरेंस फेस अनलॉगिंग का एस उस के फोन में जो ए वो देखने को मिलेगा अब यहाँ पर बात आती है वेरेंट की अन्प्राइस की तो दोस्तों आपको दो वेरेंट रेडमी के फोन में देखने मिलेगे यहाँ पर बात करें तो यहाँ पर आपको बहुत सारा ग्याप देखने को मिलता है रेडमी का चार्जबी का वेरेंट आपको 14,000 में देखने को मिलता है और दोस्तों आपको देखने को मिलता है तो यहाँ पर लगबग 2-3,000 के प्राइस रेंज का आपको गैप देखने को मिलता है अब यहाँ पर बात आती है ओपीनियन की कि इन दोने में से कौन सा फोन बाई करें तो दोस्तों यहाँ पर अगर आपका बजट 15-17,000 है तो आप बेच जख रेडमी के फोन की तरब जाएए बड़ दोस्तों यहाँ पर अगर आपका बजट 10-12,000 है तो आप बेच जख एस उस के फोन के तरब जा सकते हैं क्योंकि इतनी कम प्राइज रेंज में आपको मार्केट में कोई भी कमपनी इतने बहतरी फीचर नहीं देती दस हजार में आपको देखने मिलता है नौच डिस्प्ले स्नाप राइगन शिक्सिक्स्ती पाच हजार इमेच की बैटरी बहतरीन कैमरा सभी जो आपको बहतरीन देखने मिलता है तो अब आप सोचाझे को इन दोन में से कौन सा फोन अब आः करना चाहिए जए और डोस्तों आप मुझे बताईा अपको इन दोन में से कौन सा फोन पसंद आया अप water बाहक हुए प्लीस क्मेन बॉक्स में तो दोस्तों फिलाल के लिए इस वीडियो में अगर आपका यूडियो पसंद आया तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कीजिए शेर कीजिए और हमारा जो यूटुब चैनल एफेक्टाट को प्लीज इसे सब्सक्राइब कीजिए और आपका कोई भी सुझाओ हो तो प्ली भी सुझा में दो कि लिए भी सुझा धिला